पाकिस्तानी एक्ट्रेस जेबा बक्तियार और सिंगर अदनान सामी को अलग हुए 27 साल बीच चुके हैं दोनों ने 1993 में शादी की जिससे उन्हें एक बेटा अजान हुआ लेकिन तीन साल बाद 1996 में दोनों ने तलाख ले लिया सालों बाद अब जेबा बक्तियार ने अपने पूर पति अदनान सामी और उनसे तलाख लेने के बीच के संगश पर बात की है उनके लिए तलाख के बाद बेटे अजान की कस्टडी लेने की लड़ाई मुश्किल रही इस जोरन उन्हें मैंटल ट्रॉमा से कुजरना पड़ा था जो उनकी जिन्दगी का सबसे मुश्किल समय था लगातार कोट के चकर काटते वे उनकी दिमागी हालत बिगड़ गई थी पाकिस्तानी होस्ट आमना है दर इसानी से बाचित के दोरान जेबा ने बताया मेरे पास कुछ फिल्में थी उसी दोरान मैंने अद्नान से शादी कर ली इससे पहले मेरे एक शादी एक साल में ही तूट चुकी थी मैंने अपनी फिल्मों की शूटिंग की और शादी से पहले मैंने फिल्मों से दूरी बना ली मैं वैसे भी एक्टिम में बहुत ज़्यादा इंटरस्ट्रेट नहीं थी वो तो बस परिवार की जब्मेदारी के लिए मैंने एक्टिंग की थी मैं प्रोड्यूसर या राइटर बनना चाहती थी जब मेरी इतना से शादी हुई और मैंने बेटे अजान को जरम दिया तो मैंने खुद को पूरी तरह शादी और बच्चे में लगा दिया जब मेरी शादी तूटी तो मैंने फिर काम ढूटना शुरू किया आगे से मा ने बेटे की कस्टिडी की लड़ाई के दोरान मजबूत बने रहने पर कहा मेरा दिमाग पूरी थरह से खराब हो चुका था मैं फंक्शन कर रही थी लेकिन मैं मेंटेली कहीं और रहती थी बार-बार कोट के चक्कर काटना बहुत मुश्किल था लेकिन आजमाईश किसी की जिन्दगी में नहीं होती ये लड़ाई 18 माहिनों तक चली और मैं ट्रोमा में रही जब मुझे कस्टडी मिल गई तो कुछ लोगों ने मुझसे कहा कि तो मैं अब काम करना चाहिए कुछ याट महीनों के बाद जब अजान मेरे पास आया तो मैंने उसे स्कूल भीजना शुरू किया और काम पर लग गई इसी के साथ बने राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद